नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप सब दोस्तों हमारी MPGK की वीडियो सीरीज के किसे वीडियो में हमें शुरुआत करनी है मध्य प्रदेश में कल्चुरी वन्ष की शाखाओं से दोस्तों मुख्य रूप से तीन शाखाओं की चर्चा हम करेंगे पहली है महिश मती साखा दूसरी है रपूरी शाखा और तीसरी है रतनपूर शाखा जो की 36 गड़ के अंतरगत शामिल है खीक शुरुआत हमें करनी है कल्चुरी की महिश मती शाखा से राजधानी आपको ध्यान रखनी है महिष मती महिष्वर इसकी राजधानी है और शाषन छेतर की बाद करें तो खरगोन और बड़वानी की आसपास का छेतर महिष मती शाखा के अंदर गत शामिल किया जाता है और दूस्तों पुरमुक शासकों की बाद करें कल्चुरी की महश मति शाखा की, और संस्थापक के बारे में कोई स्पस्ट जानकारी तो नहीं मिलती, किन्तु वास्तविक संस्थापक क्रश्नराज को कहा जाता है, कृष्ण राज के सिक्के, चांदी के सिक्के, मध्य प्रदेश के बैतूल और जबलपुर जिले से प्राप्त हुए हैं जिस पर एक तरफ तो राजा और दूसरी तरफ नंदी की आकिर्थी बनीती तो ध्यान रखना है जो कृष्ण राज वास्तवे के संस्तापक माने जाते हैं महिश मती शाखा के, उनके चांदी के सिक्के हमें बैतूल और जबलपुर से प्राप्त हुए हैं जिसमें एक तरफ राजा और दूसरी तरफ नंदी की आकिर्थी बनी हुई है फिर दोस्तों बुद्धराज की बात करें तो बुद्धराज महिश मती शाखा के अंतिम ग्यात शासक हैं जिसे बादामी के चालुक के नरेश मंगलेश ने हराय था और उन्हें महिश मती छोड़ने पर विवश किया था तो ध्यान रखना है बुद्धराज और बादामी चालुक के नरेश की मत्ध युद्ध हुआ था जिनका नाम मंगलेश और इन्हों ने बुद्धराज को महिश मती छोड़ने के लिए विवश या मजबूर कर दिया था ठीक है ये तो बात हुई महिश मती शाखा की अब दोस्तों चर्चा करते हैं हम तिरपुरी शाखा कल्चुरी वर्ष राजधानी क्या है तिरपुरी है शासन छेतर की बात करें तो कटनी जबलपुर महा कोशल छेतर हम सभी जानते हैं इसके बारे में ठीक है संस्थापक की बात करें तो दोस्तो बामराज या बामनराज कल्चुरी की त्रिपुरी शाखा के संस्थापक माने जाते हैं लेकिन कुछ त्रोत में दोस्तो कोकल प्रथम को भी संस्थापक माना जाता है अब प्रशन आएगा तो आपको अपना विवेक चागरित करना होगा फर्मुक शासकों की बा तिरपूरी शाखा के पर्मो के शासक हैं और दोस्तो, साथवी शताब्दी के अंतिन समय में वाम राज ने दाहल देश जवलपूर के समीप इस शाखा की सापना की थी दाहल देश के दोस्तो आपको जवलपूर याद रखना है दोस्तो कोकल प्रथम का विवा है चंदेल राजकुमारी नक्टा देवी जिसे हट्टा देवी भी कहते हैं इनके साथ हुआ था ध्यान रखना है कोकल प्रथम के दोस्तो 18 पुत्रों में से एक कलिंग राज ने दक्षिन कौशल में कल्चुरी की एक शाखा रतनपुर 36 गड़ की नीव डाली तो यहां से आपको दोस्तो कलिंग राज का नाम ध्यान रखना है इन्होंने कल्चुरी की एक और शाखा रतनपुर 36 गड़ की नीव डाली दोस्तो योराज देव प्रथम इनका नाम भी ध्यान रखना है युवराज देव प्रथम को कियूर वर्षया विरुद के नाम से भी जाना जाता है और युवराज देव प्रथम नहीं दोस्तो जबलपुर में 64 योगनी मंदिर जिसे कहते है गोल की मंदिर और गोल की मठ का निर्मार करवाया था कहां पर जबलपुर में फिर दोस्तो युवराज देव प्रथम की रानी नोहला ने दमो के नोटा में नोहलेश्वर शिव मंदिर का निर्मार करवाया किसने करवाया नोहलेश्वर शिव मंदिर का निर्मार नोहला ने करवाया जो की युवराज देव प्रथम की रानी है और दोस्तो नुहलेश्य और मंदर कहां पर है नोटा में स्खित है जो कि दमोजले के अंतरगत आता है और यूराजदेव के योगी मंतरियों में दोस्तो भाक मिश्र और घोललक शामिल थे संस्कित नाटक कार राजशेकर की बात करें तो राज सेखर ने यो राज देव पर्थम को उजैनी भुजंग या मालवा विजेता कहा है तो यह दोनों चीज़ें आपको ध्यान रखनी है कि उजैनी भुजंग या मालवा विजेता किसे कहते हैं यो राज पर्थम को कहते हैं किसे ने कहा है राज शेकर ने कहा है ठीक है और दोस्तों गांगे देव राजा भोज से युद्ध में पराबजित हुए थे इस एफैक्ट को भी आप दियान रख सकते हैं ठीक है इसके अलावा अल बरुनी अबू रहान ने अपने भोगोलिक विवरण में गांगे देव का उलेख दाहल के शासक के रूप में किया है जिसकी राजदानी तिर्फुरी थी यह भी ध्यान रखना है लक्ष्वी देव ने दोस्तों गांगे देव ने लक्ष्वी की छा आप बाले सौने के सिक्के जारी के यह भी ध्यान रख सकते हैं दोस्तों इस वन्सके प्रतापी शासक यह सबसे प्रतापी राजा की बात करें तो वह राजा गांगे देव का पुक्तर कर्ण था जिसने अमरकंटक में कर्ण मंदिर का निर्मान करवाया प्रश्ण वनेगा कर्ण किस वंश का सासक था तो आपको ध्यान रखना है कल्चुरी वंश के अंतरगत तिरपूरी शाखा आप देख सकते हैं जामन चर्चा की हुई है उसका शासक था दोस्तो कर्ण को लक्षमी कर्ण के नाम से भी जाना जाता है जिसने जबलपुर के समीप करणावती नगरी भी वसाई ध्यान रखना है दोस्तो कर्ण मंदर का निरमार मरकंटक में करवाया पर कर्णावती नगरी कहां वसाई जबलपुर के समीप वसाई फिर तेरहमी शताबदी के आरंध में इस वंश का पतन हो गया और तिरपूरी पर गौंड शासकों का पुदैप आरंध हो गय अब दोस्तो यहां पर एक ब्लॉक में कुछ जानकारी आपको दी जा रही है जैसे कालिदास का माल विकागनी मित्रम तो दोस्तो इस ग्रंथ में पुश्य मित्रशूंग और यवनो के मद्धे हुए संगर्ष के विशह में जानकारी मिलती है ध्यान रखना है पुश्य मित कालिदास के अविज्ञान शकुंतलम की बात करें तो इस ग्रंथ में दोस्तो गुप्त कालीन उप्तर तथा मध्य भारत के सामाजिक एवं सांस्कृतिक जीवन की जलक देखने को मिलती है कालिदास के ही रघुवंश की बात करें तो गुप्त कालीन शम्राट समद्र इस ग्रंथ से परमार वंश के इतिहास के विशय में जानकारी मिलती है किस से नवसा है शांक चरित से इतना आपको ध्यान रखना है किसका है परिमल गुप्त की रचना है ठीक है फिर यहाँ पर कहा बता पर सकते हैं राजा भोज ने तेलंगाना के तेलप वा कल्चुरी व करनिये कहा राजा भोज कहा गंगु तेली तो आप यहाँ पर इसको भी देख सकते हैं कल्चुरी की महेश्मती शाखा में दोस्तो कल्चुरी की महेश्मती शाखा नहीं कल्चुरी की शाखा है हेडिंग होनी चाहिए जिसमें महेश्मती शाखा मध्य प्रदेश में है तिर ठीक है, फिर दोस्तों हमें बात करनी है गुर्जर प्रतिहारवंश के शामंतों की, अभी हमने कल्चुरी की बात की है, शाखाओं सहे, अब हम देखते हैं गुर्जर प्रतिहारवंश के सामंत के रूप में, तो यहाँ पर हमें तीन भागों में पढ़ना है, चंदेल, परमा और क्ल्चुरी, ध्यान रखना है, दोस्तों गुर्जर पृप्रतिहारवंश के शामंत थे लोग चंदेल, परमाहर और क्ल्चुरी, चंदेल की बात करें, तो गुंदेल, खंड चेतर, राज्यकि अंतरगत आता था, परमाहर में मालवा छेतर, और कल्चुरी में महा कौश ठीक तो हमें शुरुआत करनी है चंदेल या जेजाक भुक्ती बंश से सारी चीजों को ध्यान से सुनना है आपको और ध्यान रखने का प्रयास करना है यहां से अक्सतर प्रशन पूछ लिए जाते हैं यदि इतिहास की हम बात करें और मुख्यरुक से मध्य प्रदेश की इतिहास की जब बात की जा रही हो तब तो चंदेल या जेजाक भुक्ती बंश आपको ध्यान रखना है दोस्तों नौवी शताब्दी में नन्नुक जिसे चंदर वर्मा कहते हैं इन्हों ने स्थापना की थी चंदेल या जेजाक भुक्ती बंश की किसने की थी नन्नुक या चंदर वर्माने लोक मानिताओं के अनुसार चंदेलों का मूल इस्थान छतरपुल जिले का मनिया गड़ है राजधानी की बात करें तो चंदेलों की दोस्तों तीन राजधानियों की नाम आपको ध्यान रखने है पहली खजराहो दूसरी कलिंजर और तीसरी महुबा इन तीन राजधानियों को ध्यान रखना है दोस्तों परमुक शासकों की बात करें चंदेल की तो जैशक्ति, राहिल, हर्षवर्धन, यशोवर्मन, धंगे देव, राजागंड, विद्याधर और परमर्दी देव इनके नाम ध्यान रखना है और एक-एक करके हमें चर्चा भी कर लेनी है कि चंदेल वंश के फिर्मों को शासक कौन है और उनका योगदान क्या रहा है इनही के नाम पर इस वंश को जेजाक भुक्ती भी कहा जाता है तो जैशक्ति के नाम पर हम चंदेल वंश को जेजाक भुक्ती वंश भी कह देते हैं यदि बात करें चंदेल के विवाहिक संबंधों की तो दोस्तों कल्चुरी से विवाहिक संबंध है तो चंदेलों और कल्चुरियों के मंद वैवाहि के संबंध इस्थापित हुए थे तर बात करते हैं राहिल की तो जैशक्ती का पुत्तर था और तिहास कारों के अनुसार सागर में इस्थित रहली नामकरण इसी चंदिल शासक के नाम पर हुआ सागर की आसपास आपने दोस्तो रहली चेतर सुना होगा तो रहली का जो नामकरण हुआ है रहली नगर का नामकरण राहिल के नाम पर हुआ है दोस्तो राहिल जैशक्ती का पुत्तर था हर्ष वर्मन की बात करें तो दोस्तो हर्ष वर्मन ने मतंग इश्वर मंदिर का निर्मान करवाया था इस एक्ट को भी आपको ध्यान रख लेना है पर यश्वर्मा या लक्ष्मन वर्मा की बात करें तो सबसे पहले ध्यान रखना है येशो वर्मा को लक्षमन वर्मा कहते थे। चंदेल शासक येशो वर्मन ने दोस्तों चतरभुज मंदिर का निर्मान और लक्षमन मंदिर की नीव खजराहों में रखी। यशो वर्मन ने दोस्तों पर्तिहार राजा मही पाल, परमार राजा सियक दुतिये और कल्चुरी नरेश यवराज देव पर्थम को हराये था किसने यशो वर्मन ने ध्यान रखना है और कैसे कैसे ध्यान रखना है महीपाल परतिहार है सियक दुतिये परमार बंच से संबन देते हैं और यह राज देव परतम कल्चुरी बंच के राजा है तो यशो वर्मन ने तीनों को हरा दिया था याद रखना है आपके लिए इस चीज़ को दोस्तो लक्षमन अभिलेक में यशो वर्मा को गौण रूपी कीडलता के लिए तलवार बताया गया है ध्यान रखना है गौण रूपी कीडलता के लिए तलवार लक्षमन अभिलेक में किसे बताया गया है ये शो वर्मन को बताये गिया है और महोबा में दोस्तों बेला सागर बेला ताल जील का निर्माण करवाये था ये शो वर्मन ने याद रखना है बेला सागर बेला ताल जील का निर्माण महोबा में किसने करवाये था ये शो वर्मन नहीं करवाये था चतुर भुज मंदिर और लक्षमन मंदिर का निर्माण भी ये शोवर्मन नहीं करवाये था अब चर्चा करते हैं राजा धंग की दोस्तो खजराहो में विश्युनात मंदिर मरकत मनी शिवलिंग का निर्माण कराया कलिंजर को राजधानी बनाया और दोस्तो राजा धंग नहीं खजराहो का जिननानात मंदिर पार्शनात मंदिर का निर्माण कराया इसे भी आपको ध्यान रखना है दोस्तो राजा धंग ने ये शोवर्मन द्वारा प्रारंब किये लक्षमन मंदिर का निर्माण कर ये पूरा कराया और राजा धंग के जीवन के अंतिम समय में दोस्तों प्रियाग के संगम में इनोंने जल समाधी ले ली थी तो यह एफेक्ट भी ध्यान रखें जल समाधी के मात्यम से प्राण प्यागे थे किसने राजा धंगे ने फिर गंड की बात करें तो दोस्तों धंगे के पुक्तर गंडे ने खजराहों में चित्र गुप्त बाद जगदंबा मंदिर का निर्मान करवाया था इन मंदिरों को जरूर याद रखना है कि मैं चित्र गुप्त और जगदंबा मंदिर का निर्मान क कराया और गंड़ेद्र ने हमने चर्चा कर ली है चित्र्गुप्त 만र और जग दंबा मंदिर का निर्मार खज़ा हुँं में कराया था है फिर विद्याधर की बात करें तो गंड़ के पुप्ति विद्याधर ने ध्यान रखना थे एक ज़र उन्यक्राइद्र कनल कर एंक कवीताओं की रचना करता था, इसने लुगात-े-हंदिवी क वीता की रचना की, अब मालू परश्न बन जाएं कभीता की रचना किसने की तो विद्याधर आंसर कर देना है दोस्तों विद्याधर ने अपनी कूट नीती से महमूद गजनवी से दोस्ती और संधी कर ली थी और उसके आक्रमण का सफल विरोध किया था इतना आपको ध्यान रखना है यदि बात करें कीरती वर्मन की तो दोस्तों कीरती वर्मन ने महोवा की कीरत सागर या कीरती सागलजीन का निर्मार करवाया जो की चंद्रावल और उसकी सहायक नदी चंदनोर को रूप कर बनाया गया था दोस्तो कीर्थी वर्मन ने कलेंजर में बुढ़्धा बुढ़्धी तालाब का निर्मार कराया बुढ़्धा बुढ़्धी तालाब कहां पर है कलेंजर में हैं और कीर्थी वर्मन ने करवाया था निर्मार और दोस्तो खीर्थी वर्मन के दरवार में कृष्ण मिस्र नाटककार रहता था जिसने प्रबोध चंद्रोदय की रचना की तो ध्यान रखना है प्रबोध चंद्रोदय की रचना कृष्ण की कृष्ण मित्रने की और लोकी नाटककार है फिर परमर्दी देव दोस्तो परमर के नाम से जाना जाता है जिसने अपनी राजधानी कलिंजर और महुगा को बनाया परमर्दी देव दोस्तों ग्यारा सो व्यासी में प्रतवी राज चोहां से पराजित हुए और महुगा छेत्र को 裁धना पड़ा तु ध्यान रखना है 1182 में परमर्दी देव और पतिविराज चोहन के बीच युद्ध हुआ था जिसमें परमर्दी देव पराजित हो गए और मौवबा छेतर उनको छोड़ना पड़ा पतिविराज को सौपना पड़ा परसिद्ध कभी जगनिक की बाद करें तो इनके दरवार में थे और परीमल रासों की रचना कर डाली इन्होंने आलहा और उदल परमर्दी देव के मुके सैनापती थे जिनके सम्मान में जगनिक ने वीर रस से उतफूद आलाखंड की रचना की है तो जगनिक ने करिए दोस्तों आलाखंड की रचना ध्यान रखना है आपको इस चीज के बारे में दोस्तों आलाखंड को विश्व की सबसे लंबी कवीदा कहा जाता है जिसमें आला उदल की बावन लराईयों का उल्लेक है ठीक हमीर बर्मन की बात करें तो दोस्तों इनके समय कुद्वूत दीन एवक ने कलेंजर पर आक्रमण बारा सुतीन में हुआ एवं चंडेल वंच का पतन शुरू हो गया फिर रानी दुर्गावती दोस्तों रानी दुर्गावती का जर्म हुआ था 1526 में चंडेल शासक कीरत सेंके भाई शाली वहन के यहाँ पर चंडेल वंच की अंतिम राज कुमारी जो रानी दुर्गावती है उनका विबाय गौन्ड शासक दलपत शाहे के साथ हुआ था इस फैक्ट को ध्यान रखना है और इसी के साथ दोस्तों हमने इस वंच को समाप्त कर लिया है अगले वीडियो में हम चर्चा करेंगे मध्यप्रदेश में मालवा के परमारवन्ष की तब तक के लिए आपको करना क्या है जुड़े रहना है हमारे साथ लगातार मेरत करनी है आगे बढ़ते रहना है और तब तक नहीं रुखना दोस्तों जब तक आपको आपका लक्ष प्राप्त में होता जैहंद वंदे माकरम